जितनी तेजी से समाज बदल रहा है, परिस्थितियां बदल रही हैं, वैसी कोई समाज की तैयारी नहीं है, वैसी कोई परिवार की भी तैयारी नहीं है। इसलिए आप पाएंगे कि जैसे जैसे हम आगे बढ़ रहे हैं तो फैमिली सिस्टम को लेके भी हमारा कॉन्फिडेंस लूज होता हुआ दिखाई देता है। हम तमाम कॉलेजेस में अभी कभी युवाओं से मिलते हैं तो शादी नहीं करने की मानसिकता वाला प्रतिशत बढ़ता हुआ दिखाई देता है। तो इन सारी परिस्थितियों में पॉजिटिव भी बहुत कुछ है। एक व्यक्ति की व्यक्तिगत स्वतंत्रता का सम्मान जितना आज है वो आज के पहले इतिहास में कभी नहीं था। जितनी सुविधाएं हम भोग रहे हैं उतनी अकबर के पास नहीं थी। हम में से हर एक आदमी अकबर से ज़्यादा सुविधाएं भोग रहा है। उसके पास आईफोन नहीं था, है ना, एसी भी नहीं था, कार भी नहीं थी, घोड़े बैलगाड़ी पे चलता था। तो सुविधाओं के ढंग से देखें तो हमने एक लंबी छलांग लगाई है जिसकी कल्पना इतनी तेज छलांग हम लगाएंगे शायद 40 साल पहले कोई नहीं सोच रहा था। हमको वो दौर याद है जब पेजर आया था। पेजर से हम आईफोन 13, 14, 15 क्या चल रहा है मेरे को पता नहीं है, लेकिन हमने एक लंबी दूरी तय की है और एक तेज यात्रा तय की है। ऐसे तमाम परिवार हैं, मेरे को लगता है कि हम लोग यहाँ जितने बैठे हैं हमारे पापा और दादा किसी गरीबी से निकल के आए हैं, ऐसा हमको ज़रूर याद होगा। कितने लोगों ने देखा? अपने परिवारों में हमने गरीबी को देखा है। और लगभग हमारी पीढ़ी या हमारे बच्चों की पीढ़ी वो पीढ़ी आ गई है जिसने गरीबी को अब नहीं देखा है, है ना? हमारे लिए एरोप्लेन दर्शनीय वस्तु था, हमारे बच्चों के लिए ट्रेन दर्शनीय वस्तु हो गई है, है ना? उनको 24 घंटे कैसे जा सकते हैं, है ना? तो जो जिससे शुरू करता है वो उसको मिनिमम ही लगता है। तो इन सारी बातों को देखते हैं तो बहुत कुछ बदला है, उसमें सकारात्मक भी है और कुछ नकारात्मक भी है, लेकिन सकारात्मक को ENJOY करेंगे और जो गैप्स हैं उसको पहचानेंगे, उसको दूर करेंगे। यही हमारा पुरुषार्थ है, यही हमारे मानव होने का, आदमी होने का मतलब है। किसी की ज़िंदगी में चैलेंज नहीं हो तो ज़िंदगी का मतलब भी क्या है।